जी हाँ दोस्तों, मध्य प्रदेश के लिए यहाँ पर एक शिवराज सिंह चौहान जी ने एक बड़ा बयान दिया है कि प्रदेश की सैंतालीस परसेंट जनसंख्या को लगाई गई है वैक्सीन। जी हाँ दोस्तों, मध्य प्रदेश की 47 परसेंट ऐसी जनसंख्या है, ऐसे नागरिक हो चुके हैं जिनको वैक्सीन लगा दी गई है। और दोस्तों अगर हम वही बात करें तो प्रदेश में केवल 121 ही एक्टिव केस बचे हुए हैं। पूरी जानकारी को फुल डिटेल्स में पढ़ लेते हैं। तो दोस्तों जो मैं आपको अपडेट देने वाला हूं, सबसे पहले तो मैं आपको टाइमिंग बता देता हूं। आज जो कि 30 जुलाई को शाम को सात बजे के टाइम पर ही शिवराज सिंह चौहान जी ने घोषणा की है। क्या घोषणा की है कि प्रदेश में कोरोना टीकाकरण का कार्य तेजी से किया गया। पूरी डिटेल्स देखते हैं अच्छे से। अगर सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि मध्य प्रदेश में एक्टिव केसों की संख्या केवल अब 121 रह चुकी है। जी हाँ दोस्तों, मध्य प्रदेश में कोरोना के एक्टिव केस केवल 121 रह चुके हैं। भाई 10 नए पॉजिटिव केस आज हमको देखने के लिए मिले थे और भाई दो सौ सत्तर हज़ार से रोजाना अधिक टेस्टिंग हो रही है। जी हाँ दोस्तों, सत्तर हज़ार से ज़्यादा टेस्टिंग हो रही है, जिसमें से केवल जीरो पॉइंट जीरो एक प्रतिशत ही हमको पॉजिटिव केस हमको देखने के लिए मिल रहे हैं। और वहीं कोरोना संक्रमण प्रदेश में अब तीसवां स्थान हो चुका है, यानी कि संक्रमण के मामले में, पॉजिटिव रेट के मामले में हम तीसवें स्थान पर पहुँच चुके हैं मध्य प्रदेश का स्थान। ठीक है, अगर हम बात कर लेते हैं दोस्तों अब कि दोस्तों मध्य प्रदेश में 47 परसेंट व्यक्तियों को पहला डोज लगा दिया गया है। मध्य प्रदेश की सैंतालीस परसेंट जनसंख्या ऐसी है जिनको पहला डोज दे दिया गया है, यानी कि पहला डोज मिल चुका है, पहला वैक्सीन का डोज लग चुका है प्रदेश की 47 जनसंख्या को। लेकिन दोस्तों कोरोना का जो दूसरा डोज है वो केवल 9 परसेंट लगाया गया है। जी हाँ दोस्तों, 47 परसेंट को फर्स्ट डोज लगाया गया है और 9 परसेंट जनसंख्या ऐसी है जिनको फर्स्ट और सेकंड यानी कि दोनों डोज लगा दिए गए हैं। यानी कि हम कह सकते हैं कि मध्य प्रदेश की 9 परसेंट ही जनसंख्या है वो पूरी तरह से वैक्सीनेशन हो चुकी है। मध्य प्रदेश की केवल 9 परसेंट ही जनसंख्या है जो पूरी तरह से 9 परसेंट हो चुकी है और सैंतालीस परसेंट देखा जाए तो एक तरह से उनको फर्स्ट डोज लगा दिया गया है। पूरी इन्फॉर्मेशन समझ में आ गई होगी। और यहाँ पर कलेक्टर्स को निर्देश दे दिए गए हैं शिवराज सिंह चौहान जी ने कि दूसरा डोज लगाने के लिए टीकाकरण केंद्रों पर एक अलग से व्यवस्था की जाए, साथ ही गर्भवती महिलाओं के टीकाकरण के लिए भी विशेष व्यवस्था को जारी रखा जाए। तो यहाँ पर इन्होंने ये आदेश दे दिया। पूरी जानकारी समझ में आ गई है दोस्तों, आपको इन्फॉर्मेशन मिल चुकी है कि हमारे मध्य प्रदेश में कोरोना का और वैक्सीन का क्या हाल चाल है। तो वीडियो को शेयर कर देना है। मिलते हैं इस वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।